Grammar के बारे में आपका जो एक्यूरेसी हो वो एकदम लेवल की बड़ी सच्चाई है। जब आपका Grammar सही नहीं होता है तो आपने चाहे कितना भी उसको आ, लिखना चाहा अपने आंसर को, लेकिन उस कि मैं चाहूँगी कि इस फ्रेम में कि मैं चाहूँगी कि इस फ्रेम में Grammar के फ्रेम में आने के बाद टीचिंग है वो इनिशियल क्लास से ही शुरू हो जाती, टीचिंग है वो इनिशियल क्लास से ही शुरू हो जाती, टीचिंग है वो इनिशियल क्लास से ही शुरू हो जाता है। लेकिन कई बार इनको वो इतने एक्सप्रेशन में चला आता है, एक्सप्रेशन में चला आता है, तरह का हो, लिखने में हो, बोलने में हो, आपके का Syllabus है वो तो करना ही होगा बच्चों, लेकिन लाइन का जवाब होगा तब भी, दो लाइन का लाइन का जवाब होगा तब भी, दो लाइन का लाइन का जवाब होगा तब भी, दो लाइन का होगा तब भी, आप कुछ भी कर रहे हैं, मैंने तो आपको पढ़ाया ही है लेटर राइटिंग और जितना डिस्क्रिप्टिव जो भी कि कुछ हो सकता है, लेकिन बताते हुए जब मैं आपसे ये कहती हूँ, लेकिन बताते हुए जब मैं आपसे ये कहती हूँ कि आप इसको अपने लैंग्वेज में लिखिएगा, आप इसको अपने स्टाइल में लिखिएगा, तो स्टाइल डेवलप होगा once you develop your own language. जब आप एक सेंटेंस को पूरी तरह लिखो, जब आप एक सेंटेंस को पूरी तरह लिखो, जब आप एक सेंटेंस को पूरी तरह लिख सेंटेंस को डेकोरेटिव बना के लिखें, तब आपका वह एक लाइन का जो जवाब होगा वो अलग हो जाएगा। ऐसे आ, मैंने कई बार कहा है कि आपको आंसर जो कहीं से भी आप लें, लैंग्वेज में आप आखिर कितना याद कीजिए, लैंग्वेज में आप आखिर कितना याद कीजिए कि इसको हम लोग फॉर्मूला बना बना के याद कर लें, हम लोग ऐसा कर सकते हैं with some parts, but we can not make all this sentence याद करके, यानी उसके ग्रामेटिकल कम याद करके, यानी उसके ग्रामेटिकल कंपोजिशन को याद करके ही कोई चीज बना सकते हैं। इसका ख्याल जब भी आप करें तो आपका चैप्टर कुछ भी हो, आपका चैप्टर कुछ भी हो, वहां पर <clears throat> जिसको आज आप पढ़ेंगे ये आपके, <clears throat> जिसको आज आप पढ़ेंगे ये आपके, <clears throat> जिसको आज आप पढ़ेंगे ये आपके स्क्रीन पर है, and it is subject verb agreement. Subject verb agreement को ही हम लोग दो और तीन नाम से जानते हैं, और एक होता है सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड और एक होता है subject verb concord. Subject verb concord जिसको पढ़ रहे हैं, मैंने पहले भी कहा, जिसको पढ़ रहे हैं, मैंने पहले भी कहा, जिसको पढ़ रहे हैं, मैंने पहले भी कहा कि आ, हो सकता है कि आपने इसे इनिशियल क्लासेस में पढ़ा हो, लेकिन मेरे सामने ऐसे कई बच्चे जिनको कि इसके लगता है कि उन्होंने इस चैप्टर को यदि एक लगता है कि उन्होंने इस चैप्टर को यदि एक बार और अच्छे तरीके से समझा तो शायद ये ये तो हर एक पॉइंट की बात करते हैं बच्चों। जब हम लोग जब आप Grammar की बात करते हैं तो आपको मालूम होगा कि आप हर एक पार्ट पे डिटेल चैप्टर पढ़ते हैं, चाहे वो नाउन हो, प्रोनाउन हो, एडजेक्टिव हो, verb, adverb, whatever the chapter में भी, but but you detail, but you study in detail because those all all those chapters are very very necessary since you are forming a sentence out of them and you are using almost uh, so many form uh, from that very part of speech. यदि आप पार्ट्स ऑफ स्पीच की भी बात करें तब आते हैं तब आपके चैप्टर का नाम बदल जाता है, आते हैं तब आपके चैप्टर का नाम बदल जाता है, आते हैं तब आपके चैप्टर का नाम बदल जाता है। उम्मीद की जाती है कि आप इतना तक समझ गए हैं। अब ऐसे में जहाँ पर स्टूडेंट किसी जगह अटकते हो, ये बहुत ऑब्वियस है, बहुत ऑब्वियस है, क्योंकि आप आ, करते हैं कि आपने पढ़ा और उससे भी ज़्यादा वर्क वो किया। वर्क आज जो चैप्टर मैं आपको ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, आज जो चैप्टर मैं आपको ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, आज जो चैप्टर मैं आपको ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है कि वो अपने बूते कोई भी आंसर फॉर्म करे। मैं जब इसीलिए मेरे क्लास के वे सारे बच्चे, इसीलिए मेरे क्लास के वे सारे बच्चे, इसीलिए मेरे क्लास के वे सारे बच्चे जो कि पढ़ने में थोड़ा भी उनको दिक्कत लगता है, वो अपने आप खुद की मदद करें और खुद की मदद करने के लिए पहले क्लास में ध्यान दीजिए, ठीक है। ये चैप्टर अभी मैं बिगिन करती हूँ। आइए हम लोग इसको जितना चीज़ होगा उसको मैं लिखने के लिए बोलूँगी, लिखें और लिखें, लिखें और लिखें, लिखें और लिखें। हो गया। बेसिक रूल, जिसको इस चैप्टर का बेसिक रूल कहेंगे, with singular the verb is also singular, with singular the verb is also singular, and when the verb is plural the verb is the verb is also plural. अब इसको ही जानने के बाद प्लूरल वर्ब ही लगेगा, अब बाद प्लूरल वर्ब ही लगेगा, अब बाद प्लूरल वर्ब ही लगेगा। अब एग्जाम्पल यहाँ पर देखें, द लिस्ट ऑफ आइटम्स, यहाँ पर दो नाउन है, दो सब्जेक्ट में एक है लिस्ट और एक है ये किसको मानना चाहिए। यदि यहाँ पे ये किसको मानना चाहिए, यदि यहाँ पे ऑफ लगा है उसके बाद एक नाउन आया है तो, और चूंकि द लिस्ट, और चूंकि द लिस्ट नोशन का है, इसीलिए हम इसको सिंगुलर वर्ब के साथ items is on the desk. अब यहाँ items is on the desk, अब यहाँ items is on the desk. अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते होंगे तो आपको आर को भी यूज कर लेते हैं which is not correct, are को भी यूज कर लेते हैं which is not correct, are को भी यूज कर लेते हैं which is not correct है। लेकिन हम जो बिगिन किया सब्जेक्ट उस है, लेकिन हम जो बिगिन किया सब्जेक्ट उसके एक्शन पर हम वर्ब वन की बात, तो हम सीधे लिखते the list is on the table, तो हम सीधे लिखते the list is on the table. आया ये समझ में कि द लिस्ट इज के साथ सिंगुलर वर्ब लगा रहे हैं एंड that के साथ सिंगुलर वर्ब लगा रहे हैं एंड that के साथ सिंगुलर वर्ब लगा रहे हैं एंड that हम इज करें या वाज करें या हैज करें, जो भी करेंगे लेकिन सिंगुलर करेंगे, ठीक है। लेकिन कंफ्यूजन तब होता है जब के साथ भी थोड़ा सा भी गलती करते हैं और अपना मार्क्स जब लूज करते हैं तो आपको पढ़ाना और आपकी कॉपी को चेक करना किसी भी टीचर के लिए बहुत अच्छा नहीं। जैसे आपने क्लास में यदि इसे समझा है तो आपकी गलती, जैसे आपने क्लास में यदि इसे समझा है तो आपकी गलती लीजिएगा। और तब हम लोग बात करेंगे सीधे लिस्ट की, बाद में क्या आया, the list of items, the list of guest, जो भी है सब हटा दीजिए। यहाँ सूची हो जितना भी है, lift, the list of gift items, सब तो एस एस करके लगा हुआ प्लूरल ही होगा, लेकिन आपको उस प्लूरल के हिसाब से वर्ब नहीं यूज से चूज करना है, that is choose करना है, that is that list is the subject. यदि आपको मालूम that list is the subject, यदि आपको मालूम है कि लिस्ट सब्जेक्ट है, then you basic rule को ही तो यहाँ इस रूल के हिसाब से रूल को ही तो यहाँ इस रूल के हिसाब से रूल को ही तो यहाँ इस रूल के हिसाब से एक्सप्लेन भी करूंगी।
हो गया। ये rule must agree in number, ठीक है, मस्ट एग्री इन नंबर, ठीक है, मस्ट एग्री इन नंबर, ठीक है। तो आप तब जानिए कि तब वर्ब कैसा हो, आप तब जानिए कि तब वर्ब कैसा होगा। इज वाज हैज तो हम समझ गए कि वो ऑक्सिलरी वर्ब है तो उसको हम लोग पहचान रहे हैं। यहाँ पर एक छोटा एग्जाम्पल है, छोटा, लेकिन कई बार मैंने तब कहा जबकि इससे संबंधित गलतियां पकड़ में आती हैं और बच्चे जब गलतियां करते हैं इस तरह की तो उनको बस पता नहीं चलता है, since they have not paid proper attention in class and they have, क्योंकि इसके जड़ में जाइएगा तो बस यही, क्योंकि इसके जड़ में जाइएगा तो बस यही होगा, यहाँ होगा एग्जाम्पल है she writes होगा, यहाँ होगा एग्जाम्पल है she writes लगाइएगा। अब चूंकि ईटिंग वहां पर नहीं लगाइएगा, अब चूंकि ईटिंग वहां पर नहीं होगा, यदि ही ईट्स होता तो she writes की तरह से आप लिखते ही ईट्स ए सैंडविच, वो एक sandwich with that is will be singular. तो यहाँ आपने लिखा कि with that is will be singular, तो यहाँ आपने लिखा कि she writes every day, वो हर दिन, इसी को और क्लैरिफाई करने के लिए है। आपको समझ में आ गया कि पार्टिसिपेंट्स कौन, को समझ में आ गया कि पार्टिसिपेंट्स कौन, को समझ में आ गया कि पार्टिसिपेंट्स कौन। नंबर पे वर्ब का यूज जो है वो, नंबर पे वर्ब का यूज जो है वो, तो ये पॉसेसिव एडजेक्टिव जो है, तो ये पॉसेसिव एडजेक्टिव जो है, तो ये पॉसेसिव एडजेक्टिव जो है देयर, ये तब लगा है जबकि आपका पार्टिसिपेंट्स प्लूरल है और there expressed, ये पहले लाइन में तो सब सही लिखा, they are role at the organisation, वो इस वक्त, रोल एट द ऑर्गेनाइजेशन, वो इस वक्त करंटली मैनेजेरियल रोल में है। अब यहाँ पर दे प्लूरल है और साउंड करता है कि प्लूरल, ठीक है, ये एकदम ही कॉमन अक्सर, ठीक है, ये एकदम ही कॉमन अक्सर ये बात तो काफी काफी पहले बच्चे समझ जाते हैं, ऐसा भी कंफ्यूजन हो, ठीक है, आइए हम ऐसा भी कंफ्यूजन हो, ठीक है, आइए हम अन्य चीजों को भी जानिए जिससे कि ये और क्लियर हो जाए। ये रूल आपने संभवतः लिख लिया, रूल लिख जाएगा कि वो सिंगुलर ही होगा। कॉमन नाउन में ही सिंगुलर और प्लूरल होता है, कॉमन नाउन होगा, कॉमन नाउन में ही सिंगुलर और प्लूरल होता है, कॉमन नाउन होगा, कॉमन नाउन में ही सिंगुलर और प्लूरल होता है, कॉमन नाउन ऑफ मैन।
ठीक है, या मैन इज मॉर्टल, ठीक है, ऑफ कोर्स, या मैन इज मॉर्टल, ठीक है, ऑफ कोर्स। ये देखिए कि इसके, ये देखिए कि इसके लिए एक रूल समझ लीजिए कि सच कॉमन क्लास, इनको पूरे क्लास का प्रतिनिधि, पूरे क्लास का प्रतिनिधि होना चाहिए, यानी पूरे पूरे क्लास का प्रतिनिधि होना चाहिए, यानी पूरे वर्ग की बात कर रहा है तो हम लिख लिखते हैं child is the father of man. ये किसी एक बच्चे की नहीं, ये सारे बच्चे की बात है। तब हम यदि कहें कि सारे बच्चे ही अपने पिता के पिता पिता होंगे, लेकिन ऐसा हम लोग करते नहीं हैं। Is representing the entire, is representing the entire class, पूरे क्लास, पूरी जाति का बोध कराता है, जो भी बच्चा है उसी के बारे में ये कहा जा रहा है। तो हम लोग हिंदी में इसे कहते हैं कि बच्चे जो हैं वो अपने बाप के भी बाप होते हैं ना, ऐसा कहा गया, लोकोक्ति है ये। लेकिन हम लोग बच्चे की जगह चिल्ड्रन तो नहीं लिखेंगे वहां। यदि ऐसा आपको ट्रांसलेशन में भी आता है तो आप ऐसा नहीं लिखेंगे। उसी तक आदमी नहीं बल्कि पूरी मानव जाति, आदमी नहीं बल्कि पूरी मानव जाति, आदमी नहीं बल्कि पूरी मानव जाति में ये कहा गया। तो पूरी मानव जाति यदि सारे के सारे इंसान मरण, सारे के सारे इंसान मरणशील हैं, ठीक है, सारे जीव जंतु की बात नहीं बल्कि ये पूरे जितने भी नास की बात नहीं बल्कि ये पूरे जितने भी नास की बात नहीं बल्कि ये पूरे जितने भी non living sorry living things हैं सबके बारे में कहा गया है। तो सभी जीव जंतु मरणशील हैं, ऐसा हम लोग बोलते हैं। छोटे बच्चों को नहीं, सॉरी, छोटे छोटे ट्रांसलेशन जब मिलते हैं, जैसे आ, सभी बच्चे, जैसे आ, सभी बच्चे आ, अपने ईश्वर, तो हमको सभी के लिए, तो हमको सभी के लेकिन नहीं, आपको सिर्फ चाइल्ड ही लिखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि चाइल्ड रिप्रेजेंट्स दूसरी, जैसे कि एक एग्जांपल और भी लिख लीजिए, स्नेक इज ए रेप्टाइल, तो एक स्नेक नहीं रेप्टाइल है, सभी स्नेक रेप्टाइल होते हैं, ठीक है। अब इसको अंतर करने के रेप्टाइल ही होते हैं, लेकिन जब रेप्टाइल ही होते हैं, लेकिन जब रेप्टाइल ही होते हैं, लेकिन जब हमको ऐसा वाक्य ट्रांसलेशन में भी लिखने आएगा तब भी हम यही लिखेंगे स्नेक इज ए रेप्टाइल। प्लूरल है तो उसके आगे पीछे जो वर्ड लगा है, और जब हम बताएंगे cow is a domestic animal, बताएंगे cow is a domestic animal, गाय एक डोमेस्टिक एनिमल है, ठीक है। तो हम यदि कई बार ऐसा कहते हैं। अच्छा बच्चों, यहाँ पर मैं एक बात बताऊं, काऊ के साथ यहाँ बताने के क्रम में याद आया, दो लोग गाय पालते हैं वो उनके दूध का लोग गाय पालते हैं वो उनके दूध का लोग गाय पालते हैं वो उनके दूध का बिजनेस करते हैं, उनसे दूध निकालते हैं, उनके दूध का बिजनेस करते हैं, तब वो डोमेस्टिक हुआ। हॉर्स, ठीक है, हॉर्स पर वो घुड़सवारी करें तब, या उसको बग्घी में लगाएं तब, तो ये में काऊ, हॉर्स में काऊ, हॉर्स, मंकी, ये सब जो है जिनसे काम लिया जाता है, ऑक्स, बुफेलो, सब डोमेस्टिक एनिमल हो गए। इनमें आप कई बार बच्चों जो बच्चे जो भूल करते हैं इसको, इसलिए मैंने यहाँ पर पॉइंट आउट किया कि तब उसको पेट से अलग कीजिएगा, ऐसा नहीं कीजिएगा कि cow is a pet animal. Pet animal से हम कोई काम नहीं लेते हैं कि जितना जो एनिमल जो आपका, कि जितना जो एनिमल जो आपका, कि जितना जो एनिमल जो आपके, आप कुत्ता से क्या काम लीजिएगा, कुत्ता को थोड़ा हॉर्स राइडिंग करें, चाहे बग्घी में लगाएं, चाहे जैसे करें। डंकी सामान, लेकिन रैबिट डोमेस्टिक नहीं है, ठीक है। हेन जो है वो डोमेस्टिक है, लेकिन डॉग जो है, cow is representing the int, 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 cow is representing the int in the world. जो दुनिया में जितनी गायें हैं उन सब के बदले ये एक वाक्य आप लिख रहे हैं। All these represent a class, all these represent a class, it describes feature. अब इसमें कौन सा चीज है जिससे कि हमको पता चल जाए, पैर आंख कान नाक, ठीक है, इसीलिए हमेशा हम लिख पैर आंख कान नाक, ठीक है, इसीलिए हमेशा हम लिख पैर आंख कान नाक, ठीक है, इसीलिए हमेशा हम लिखते हैं हॉर्स जंप्स, है ना, हॉर्स जो है वो कूदता है, डॉग बार्क्स ना कि, इसीलिए हम कुत्ते भौंकते हैं तब हम उसके लिए, इसीलिए हम कुत्ते भौंकते हैं तब हम उसके लिए, इसीलिए हम कुत्ते भौंकते हैं तब हम उसके लिए डॉग्स बार्क नहीं करेंगे। सब्जेक्ट को जबरदस्ती प्लूरल मत बना दीजिएगा। यदि आपको कहा जाए कि कुत्ते भौंकते हैं और शेर दहाड़ते हैं तो लीजिएगा, वहां गलती मत कीजिएगा। वो एक कॉमन नाउन को रिप्रेजेंट करने वाला सिर्फ डॉग के साथ आपका सही भी होगा, के साथ आपका सही भी होगा, के साथ आपका सही भी होगा। ये इसके अंदर फीचर होते हैं, ये कैसा है, रंग रूप जो भी है, शेप एंड साइज, शेप और साइज बताने वाला होगा तब ये सिंगुलर यूज होगा।
आवाज होगी वो होगा, आवाज होगी वो होगा। क्रो काउज है ना, क्रो काउज यानी कौवे जो है वो काव काव करते हैं। मैंने कहा कौवे काव काव करते हैं और आपने लिखा, हिंदी पे मत जाइएगा, आप पूरे हिंदी पे मत जाइएगा, आप पूरे क्लास की बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने इसे पॉइंट रिलेटेड थिंग्स और दूसरी अन्य चीजें रिलेटेड थिंग्स और दूसरी अन्य चीजें जो कि इससे संबंधित हैं उसी को बताता है। पहले आप इसको लिख लीजिए, अभी तो मैंने इसको बताया, अब आप इसको लिख लीजिए, जल्दी से लिखिएगा, ये आप समझ चुके हैं। हो, हो, हो गया लिखना? जरूर लेकर बैठिएगा Grammar वाली क्लास में हैं, और मैं उसके अलावे भी बता रही हूँ उन सब हैं, और मैं उसके अलावे भी बता रही हूँ उन सब नंबर लाने वाले, नंबर लाना ही नहीं है बच्चों, नंबर के अलावा है, नंबर तो लाना है ही मकसद, लेकिन जान है नंबर तो लाना है ही मकसद, लेकिन जान हो गया। इस चीज को तो सभी बच्चे समझ चुके हैं जो ये अभी आया है स्क्रीन पर, ठीक है। कॉमन नाउन होना चाहिए और कॉमन नाउन में भी फीचर होना चाहिए, शेप साइज बताने वाला। तो अब सबको मान, सभी के लिए कहा गया है, ठीक है, सभी के लिए कहा गया है, ठीक है, सभी के लिए कहा गया है, ठीक है। इसलिए आप कुत्ते भौंकते हैं तब भी आप डॉग बॉक्स लिखिएगा। आ गया, ये चीज था जो नहीं जान रहे थे तो वो जान लीजिए। अब दूसरा भी लिख लीजिए, दूसरा भी लिखिए और मैं इसके बारे में बताती हूँ।
संभवतः आप सबने लिख संभवतः आप सबने लिख लिया होगा। अब जहां हम लोग आ, सभी जानवरों के लिए एक वर्ड लिख दिए, एक वर्ड मतलब सॉरी, जैसे मैं सभी कुत्तों के लिए लिख दिए डॉग, सभी बच्चों के लिए लिख दिए चाइल्ड, को डिफरेंस करने के को डिफरेंस करने के को डिफरेंस करने के पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पर्टिकुलर सब्जेक्ट को तरीके से सिंगुलर और तरीके से सिंगुलर और तरीके से सिंगुलर और जाएगा। पहला, जितने मानव निर्मित और प्लूरल दोनों अलग अलग तरीके से जाने, सिंगुलर और प्लूरल दोनों अलग अलग तरीके से जाने, सिंगुलर और प्लूरल दोनों अलग अलग तरीके से जाने। Singular and singular and singular and not a similar verb, singular verb, sorry, not a similar verb, singular verb, sorry. यहाँ सिंगुलर वर्ब लिखिएगा, not man made objects are used in, man made objects are used in, but the difference तब एक ही बिल्डिंग के बारे में कहा गया है, ठीक है। चेयर इज कंफर्टेबल, कुर्सी, चेयर इज कंफर्टेबल, कुर्सी जो है वह आरामदायक है, यह कुर्सी आरामदायक है। The fan is not moving, ये पंगोल्ड, ये ब्रिज जो है वो बहुत पुराना, ये ब्रिज जो है वो बहुत पुराना। देखेंगे कि हमने इसके साथ वर्ब में नाउन है वो इंटायर नाउन है वो इंटायर बिल्डिंग बड़े बड़े हैं, तब भी हम बिल्डिंग बड़े बड़े हैं, तब भी हम बिल्डिंग बड़े बड़े हैं, तब भी हमको तब हम नहीं कहेंगे कि बिल्डिंग is टॉल, क्योंकि बिल्डिंग किसी कॉमन नाउन का रिप्रेजेंट आ गया। एक बिल्डिंग के लिए आ गया, एक बिल्डिंग के लिए आ गया, एक बिल्डिंग के लिए अ बिल्डिंग, और उसको प्लूरल बनाने के लिए तब हमको लिखना पड़ेगा ऑल द बिल्डिंग्स, ठीक है। ये अंतर करने के लिए मैं यहाँ पर लिखा है, उससे मैं एक बस एग्जाम्पल लिखा है, उससे मैं एक बस एग्जाम्पल लेती हूँ। जैसे मैंने कहा कि कुत्ते भौंकते हैं, तो आपने ट्रांसलेट किया है जो बिहेवियर है तो हमारा ट्रांसलेशन हो जाएगा है, जो बिहेवियर है तो हमारा ट्रांसलेशन हो जाएगा है, जो बिहेवियर है तो हमारा ट्रांसलेशन हो जाएगा है, जो बिहेवियर है तो हमारा ट्रांसलेशन हो जाएगा है, जो बिहेवियर है तो हमारा ट्रांसलेशन हो जाएगा dog barks. Clear? Dog barks, horse neighs, Elephant trumpets, lion roars, अब ये सब तो इसमें से जो भी चीज मैंने पहले सब तो इसमें से जो भी चीज मैंने पहले सब तो इसमें से जो भी चीज मैंने पहले रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। हम किसी एक बिल्डिंग के बारे में रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, हम किसी एक बिल्डिंग के बारे में रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, हम किसी एक बिल्डिंग के बारे में कह रहे हैं। तो पहचान करने के लिए हम वहां पर द लगाते हैं, ठीक है। बिल्डिंग बहुत बिल्डिंग बहुत बड़ी बड़ी है तो हमें लिखना होगा टू। इस बिल्डिंग की संख्या लिखेंगे क्योंकि ये सारा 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 रिप्रेजेंटेटिव नहीं बनाते हैं। इसको लिख लीजिए। मैन मेड चीजों को हम लोग मैन मेड चीजों को हम लोग आप इसे हिंदी अंग्रेजी किसी में लिख सकते हैं। We do not. दूसरे लाइन पर आइएगा, द दूसरे लाइन पर आइएगा, द दूसरे लाइन पर आइएगा, द इज कंफर्टेबल ये तो नहीं होगा क्योंकि चेयर तो बनाया आदमी, ये मैंने इज कंफर्टेबल ये तो नहीं होगा क्योंकि चेयर तो बनाया आदमी, ये मैंने इज कंफर्टेबल ये तो नहीं होगा क्योंकि चेयर तो बनाया आदमी, ये मैंने आपको बस पहचान करने के लिए बताया है, ठीक है। तो मैन मेड चीज मैन मेड है, मैन मेड में आपको मैन मेड है, मैन मेड में आपको सिंगुलर बनाने के लिए द लगाना पड़ा, प्लूरल बनाने के लिए उसमें clear. Dam is very clear, dam is very clear, dam is very clear, dam is very useful. ये वाला डैम यूजफुल है, ठीक है, ये वाला डैम जो है वो बड़ा यूजफुल है, आप ये कहना चाहते हैं, ठीक है। सच डैम्स आपको मैंने कन्वे किया उसे आप समझ रहे हैं, आपको मैंने कन्वे किया उसे आप समझ रहे हैं, आपको मैंने कन्वे किया उसे आप समझ रहे हैं। और इसके लिए भी तैयार रहिएगा कि जो मैं निश्चित तौर निश्चित तौर लिख लीजिए, पहले लिख लीजिए तब आपको मैं लिख लीजिए, पहले लिख लीजिए तब आपको मैं समझाती हूँ, लिख लीजिए।
हो गया लिखा हुआ सबका? हैं, जल्दी जल्दी लिखिएगा, आप लोग कोई बच्चा क्लास नहीं है, टेंथ में है, इसीलिए आप जल्दी जल्दी लिखिएगा। और ना ही सेंटेंस इतना डिफिकल्ट है कि यू नीड एक्स्ट्रा टाइम, ठीक है। चलिए ये <clears throat> हो गया। तो अब आइए प्रॉपर नाउन किसको कहते हैं? प्रॉपर नाउन नाम ही है, प्रॉपर नाउन किसी चीज का नाम है। तो proper noun are usually used in both form, ठीक है, दोनों फॉर्म में यूज होता है। कैसे? If only one person appear, यदि एक ही व्यक्ति का नाम लिया जाए बाय हिज नेम, सिर्फ उसके नाम से, सिर्फ उसके नाम से, Neeta is dancing, Neeta is dancing, Neeta is dancing, हो गया। यदि ये प्रॉपर नाउन को ज्यादा लिखना है तब तो कॉमा को इतने लोगों को मिला के इसको प्लूरल बनाना पड़े के लिखना होगा और अंतिम वाले नाम के पहले ए के लिखना होगा और अंतिम वाले नाम के पहले ए के लिखना होगा और अंतिम वाले नाम के पहले एंड लगाना होगा, ठीक है। तभी हम चाहे दुनिया में कितने भी लोगों का नाम लेते जाएं वो सब एंड से, एंड से, एंड से और जोड़ता चल जाता है कि सिंगुलर है, नाम तो पता चल जाता है कि सिंगुलर है, नाम तो पता चल जाता है कि सिंगुलर है, नाम तो। इसीलिए आप यहाँ पर बच्चे, इसीलिए आप यहाँ पर बच्चे बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि वो सिंगुलर है, ठीक है, बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि वो सिंगुलर है, ठीक है, बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि वो सिंगुलर है, ठीक है। बनाने पर पता चल, बनाने पर पता चल, बनाने पर पता चल, बनाने पर पता चल।
लिखें, रॉबर्ट फ्रॉस्ट लिखें और जॉन कीट्स लिखें, तो सभी पोएट हैं, सभी पोएट हैं। तब हम लिखते हैं कि they are good, they are poets, तो ये हम लिखेंगे, ठीक है, वो सभी पोएट हैं, लेकिन अलग फील्ड के नाम, अलग लोग, अलग समय के लोग, इन सबको हम कहें तो हमको यदि कोई वाक्य इस प्रकार का बनाना भी पड़ेगा तो हम एक कॉमन चीज वहां से लेंगे। आर का तो यूज करेंगे ही, सब्जेक्ट हमारा ये है तो आर यूज हो गया यहाँ पर, लेकिन हमारा जो अगला वर्ड है वो उस हिसाब से एक्शन वाला नहीं होके कुछ और होगा। जैसे हमने यहाँ लिखा आर फेमस पीपल, ठीक है, ऑफ कोर्स सबका नाम ले लिया। रस्किन बॉन्ड स्टोरी के मामले में सबसे बेहतरीन, प्रेमचंद स्टोरी के मामले में सबसे बेहतरीन, महात्मा गांधी राष्ट्रपिता उनके बारे में क्या कहना, विलियम वर्ड्सवर्थ क्या कहना, शेक्सपियर क्या कहना, है ना, रविन्द्रनाथ टैगोर। अब हम इनके बारे में करेंगे तो हम लोग क्या एक कोई कॉमन ऐसा वर्ड ले लेंगे, ठीक है, सबका नाम लिख लिया, आर लगाया। तब हम लोग एक तरीका अपनाते हैं, यदि ऐसे डिफरेंट नाम वाले प्रॉपर नाउन हैं, डिफरेंट फील्ड के लोग हैं और उनका सबका जो प्रॉपर नाउन है उसको हम कॉमा कॉमा देते हुए एक वाक्य में यूज करना चाहें तो हम दीजिएगा वो ऐसा होगा जो सब दीजिएगा, वो ऐसा होगा जो सब दीजिएगा, वो ऐसा होगा जो सब, ठीक है, ठीक है होगा। जैसे ये सभी लोग हैं, हम नहीं कह सकते हैं कि हैव रिटन ने लिखा है पोएम, ऐसा तो नहीं ने लिखा है पोएम, ऐसा तो नहीं ने लिखा है पोएम, ऐसा तो नहीं लोग हैं। तो हमारा जो वाक्य है वो इसका ध्यान कीजिएगा कि आर का यूज हो गया, लेकिन कनेक्टिंग वर्ड जो है जो उसके लिए लगाया गया वो डिफरेंट होगा, और ये डिफरेंट वर्ड है are famous people, are famous people, ये सभी महान विभूतियां हैं, ठीक है। इसका जो रूल है, इस रूल को आप अप्लाई जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसा जरूर चाहेंगे कि आप भी सिमिलर फील्ड के लोगों के लिए ही जब आर का यूज करते हैं तो उसी से वाक्य बनाइए। यहाँ तो वाक्य बनाना भी आपको सीखना है, ठीक है। संभवतः आपने लिखा और जो मैंने बताया उसको आपने समझा होगा। अब हम लोग और भी चीजें जानें जिनको कि सिंगुलर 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 का सब बनाते जाइएगा। प्लूरल तो आपको बनाना मैं बता ही रही हूँ, बता दूंगी साथ साथ ही, ठीक है। चलिए अब एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, लिख चुके हैं आप लोग।
एब्स्ट्रैक्ट नाउन, भाववाचक संज्ञा, ये सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा। Most of the abstract nouns are used in single form, ये सिंगल फॉर्म में यूज होता है अधिकतर, अधिकतर। तो कौन से होंगे जिनको हम लोग सिंगुलर समझेंगे, तब हम इज वाज लगाएंगे। And singular verb is used with them, naturally ये सिंगुलर वर्ब ही यूज होगा, but we should always keep in mind that in any case such words are used only and strictly in singular form. यह जरूर याद रखना होगा कि इन सब का सिर्फ सिंगुलर फॉर्म ही यूज हो, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन में हम प्लूरल भी बना लेते हैं, जैसे कि ऑफिस से बना लेते हैं ऑफिसेस, क्वेश्चन से बना लेते हैं क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, प्रॉब्लम एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, लेकिन प्रॉब्लम के साथ प्रॉब्लम्स भी बनेगा। लेकिन यहाँ कोई सब्जेक्ट पकड़ में आए, ये जरूर ध्यान रखिएगा कि ये सब्जेक्ट सदैव सिंगुलर ही सिंगुलर, ऑलवेज सिंगुलर ही यूज होता है। अब इसके प्रयोग में आइए कि लिखा क्या है एग्जाम्पल के तौर पे। तो लिखा है death is inevitable, sorry death is inevitable, मृत्यु जो है वो अवश्यंभावी है, उसे टाला नहीं जा सकता। तो मृत्यु को हम लोग उसका प्लूरल बनाएंगे, ठीक है। जो डेथ जिसको आप कभी पढ़े होंगे वो कैजुअलिटीज होता है, ठीक है, मृतक जो मृत्यु है, मृत्यु को हम लोग डेथ को डेथ्स नहीं बनाएंगे, कभी नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर यदि आपने कभी देखा होगा द नंबर ऑफ डेथ्स, तो इसका मतलब है नंबर ऑफ कैजुअलिटी, यानी दुर्घटना में मारे गए। लेकिन यदि सिर्फ डेथ की बात की जाए तो ये विदाउट सिंगल इट अपीयर्स, और जब ये अपीयर होता है तो हमें ये पहचान में आ जाता है कि ऐसा वर्ड हमेशा ही सिंगुलर यूज होगा और स्ट्रिक्टली सिंगुलर यूज होता ही रहा है अब तक भी। तो द न्यूज़ इज शॉकिंग, हम न्यूज़ को किसी भी कीमत पर, चाहे कितनी भी बड़ी खबर नहीं हो, है ना, उसने खबरों का विश्लेषण किया तब भी खबरों का, हिंदी में खबरों के कहने जाने के बाद भी वो न्यूज़ ही रहा, ठीक है। अब खबर हो तब भी न्यूज़, और निम्न खबरें या उससे संबंधित खबरें तब भी वो न्यूज़ ही रहा। तो कुछ वर्ड तो आपको ऑलरेडी क्लियर समझ में आ ही जाता है कि ये सदैव सिंगुलर ही यूज़ होगा। जब सिंगुलर यूज़ होने वाला है तो आप सिंगुलर वर्ब ही लगाइएगा, ये आप अच्छे तरह से जानते हैं। Poverty is a curse, poverty is a curse, गरीबी एक अभिशाप है, है ना। गरीबी, अशिक्षा, अज्ञानता, ये सभी चीजें, अंधेरा, कोहरा, है ना। तो अब ऐसे रोशनी, इसको हम लोग किसी भी सूरत में कभी क्या एस और एस लगा के प्लूरल बनाते हैं? पॉवर्टी को हम लोग बना देंगे पॉवर्टीज, नहीं बनाएंगे, तो इसको हम लोग गिन नहीं सकते हैं। इसके लिए द जजमेंट इज फाइनल। अब हम लोग जजमेंट को जजमेंट्स ना बनाएं, द जजमेंट इज फाइनल, फैसला वो अब अंतिम है। तो ऐसे वाक्य में एक चीज मैं आपको पहचान के लिए बताऊं ताकि आप अपने इसमें इसको रखिएगा कि ये सभी जितनी चीजें हैं ये इनकी न सूची बना सकते हैं न इसके अंदर आदमी काम करते हैं। एब्स्ट्रैक्ट नाउन, जिसमें हम लोग एब्स्ट्रैक्ट नाउन उनको हम लोग प्लूरल बनाते हैं जिसको हम लोग गिन लेते हैं या उसके अंदर आदमी जैसा काम करने वाला हो। जैसे गवर्नमेंट हो जाएगा तो गवर्नमेंट्स हो सकता है, सरकार, है ना। राज्य स्टेट एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, लेकिन चूंकि स्टेट को गिन सकते हैं तो हम लोग लिख सकते हैं स्टेट्स, ठीक है। लेकिन उसी स्टेट STATE जिसका हिं, जिसकी हिंदी अवस्था है उसको हम लोग अवस्थाओं में, विभिन्न अवस्थाओं में, in different states of his mind, तो आप जरूर जानिएगा कि ये किसके लिए लगा है, कौन सा सिंगुलर रहने वाला है और किसको सिंगुलर और प्लूरल दोनों में इस्तेमाल किया जा सकता है। वर्ड है आपका ऑर्गेनाइजेशन, तो ऑर्गेनाइजेशन आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन को चूंकि उसमें अंदर आदमी काम करते हैं, कंपनी आदमी काम करने से, फर्म आदमी के काम करने से, इसी तरह स्कूल या कॉलेज आदमी के काम करने से उसको हम लोग सिंगुलर और प्लूरल दोनों जगह यूज करते हैं। तो जहाँ सिंगुलर यूज करेंगे वहाँ पर आप द लगा के या द लगा के प्लूरल में भी यूज होता है, लेकिन आप समझ जाते हैं कि इसको हम लोग एस और एस लगा के प्लूरल बनाए हैं और तब हमको एक रिलेटिव रिलेटेड वर्ब जो कि या तो सिंगुलर में होगा या प्लूरल में होगा ये लगाना हो गया, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन में जिनमें ना आदमी है, ना जिनको गिना जा सकता है, ना जिनकी सूची बनाई जा सकती है, वो सारा का सारा मोस्टली सिंगुलर ही यूज होता है। इसीलिए आप याद रखें कि पॉवर्टी हो, एजुकेशन हो, इलिटरेसी हो, डार्कनेस हो, चैंपियनशिप हो, फ्रेंडशिप हो, पार्टनरशिप हो, ये सब आदमी इसमें नहीं है, ठीक है। ट्रस्ट भरोसा, रिलायंस भरोसा, उम्मीद होप, उम्मीद का तो बन जाएगा लिस्ट, चलिए तो वहां पर आप उसको ख्याल रखिएगा कि इसका हम लिस्ट नहीं बना सकते हैं। जो लिस्ट नहीं बनेगा वो सिंगुलर सब्जेक्ट होगा, सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो आपके लिए आसान है सिंगुलर वर्ब का यूज करना, ठीक है। फिर हम लोग इस क्रम में एक और देख लें इसका प्रयोग भी, इसको भी लिख लीजिएगा। मटेरियल नाउन, Material noun are also used in singular form. ये बहुत आसान है, इसको तो आप नेचुरली इसमें कोई खास है नहीं जिसको कि आप याद करने के लिए याद करें। हो गया, आपने इसे सिर्फ लिखा है क्योंकि आप इस क्रम में सिंगुलर वाले सभी चीज़ों को जान रहे हैं। सब्जेक्ट हमारा नाउन होगा, फिर प्रोनाउन होगा, जैसा होगा वो तो आप पढ़ेंगे ही। जितने मटेरियल नाउन हैं सभी सिंगुलर फॉर्म में यूज होते हैं और सिंगुलर फॉर्म में यूज होने की वजह से उनके साथ वर्ब भी सिंगुलर ही लगता है, ठीक है। जैसे gold is an expensive metal, ठीक है, क्लियर। यहाँ पर अभी कभी भी गोल्ड को गोल्ड तो नहीं करिएगा। Coal is a mineral, oxygen helps in burning, जहाँ इज वाज नहीं है वहां वर्ब में चेंज जो है वो देखिएगा। Copper is good for health, diamond is the hardest substance, ठीक है, डायमंड है वो हार्ड, तो यहाँ पर डायमंड्स नहीं, रूबीज नहीं, जब रूबी जब स्टोन हो जाएगा तब हम भले उसके काउंट करने पर कहेंगे, जो ग्रह रत्न वगैरह का जो मिलता है तब हम कहेंगे, ठीक है, डिफरेंट शेप ऑफ डायमंड, यहाँ पर डिफरेंट शेप्स ऑफ डायमंड कहेंगे। तो डायमंड चूंकि आपका मटीरियल नाउन है इसीलिए वो always will be used in singular. Coal, milk, petrol, water जितना है सब सिंगुलर फॉर्म में यूज होगा। और बच्चों ये आप ध्यान में रखिएगा, हम लोग इसके बाद जब इससे संबंधित अगली क्लास में हमारी मुलाकात होगी तो हम लोग इस चैप्टर को कंटिन्यू करके इसके आगे की बात जानेंगे। इतनी बेसिक चीज़ों को हमेशा याद में बनाए रखने के लिए आप अपने कॉपी वर्क पर फोकस कीजिएगा और उसका यूज़ भी कीजिएगा, ठीक है। तब तक के लिए बच्चों फिर मेरा बहुत सारा प्यार और बहुत सारा आशीर्वाद आप।